Jai Hind. सैनिकों, पूर्व सैनिकों व अन्य केंद्रीय कर्मचारियों का आपके अपने YouTube चैनल शुद्ध ज्ञान पर एक बार फिर स्वागत है। साथियों, आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो लेके आया हूँ, जिसके अंदर आपको फर्स्ट स्टेप से लास्ट स्टेप तक स्पर्श पोर्टल पर पेंशन डाटा वेरिफिकेशन कैसे करना है उसकी पूरी जानकारी मिलेगी। इस वीडियो को देखने के बाद आपके मन में किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं रहेगा और आप वन टाइम में अपना PDV कंप्लीट कर सकते हो। ये पूरी वीडियो आपको एक लाइव डेमो के सिस्टम से दिखाया जाएगा, जिसके अंदर शुरू से आपका जो मोबाइल में मैसेज आया था, यूजर नेम, पासवर्ड और अंत तक आपका PDV डिक्लेरेशन डाउनलोड करने तक का प्रोसेस होगा कि आपको जो इनिशियल पासवर्ड है वो चेंज कैसे करना है, अपना personal service, pension base payment, family detail में कोई करेक्शन करना है तो कैसे करना है, और आपका आधार से जो इसको वेरीफाई करना है वो कैसे करना है, और यदि हमने कोई जानकारी एडिट की है तो उसके लिए किस डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी जिसको आपको अटैच करके अपलोड करना है। तो साथियों देखिए इस वीडियो को शुरू से अंत तक, समय निकालिए ताकि आपको किसी भी प्रकार की समस्या ना हो और अपना पेंशन डाटा वेरिफिकेशन करेक्ट हो। आइए देखते हैं लाइव डेमो के साथ। साथियों, यह है स्पर्श का पोर्टल, sparsh dot defence pension dot G O V dot in. आप इसको मोबाइल, कंप्यूटर, लैपटॉप, डेस्कटॉप किसी भी माध्यम से एक्सेस कर सकते हो। आज मैं जो आपको लाइव डेमो दिखाऊंगा वो मोबाइल में दिखाऊंगा। तो हो सकता है किसी ने कंप्यूटर में लॉगिन किया होगा तो कुछ जो मेनू कंप्यूटर में पूरे जो हेडर में दिखाई देते हैं, टॉप में दिखाई देंगे, लेकिन मोबाइल में वही मेनू लेफ्ट साइड में दिखाई देंगे। उनमें अंतर कुछ नहीं है, सिर्फ डिस्प्ले का अंतर है। तो आप इसको समझ सकते हो और उसके अकॉर्डिंग आप अपने आप को इसमें लॉगिन कर सकते हो। तो हम शुरू करते हैं। आइए, ये है आपका पोर्टल स्पर्श। यहाँ पे सबसे पहले आपको ये जो तीन लाइन दी हुई है इस पे क्लिक करना है। उसके बाद लॉगिन बटन पे क्लिक करना है। लॉगिन बटन पे क्लिक करने के बाद आपको एक पॉपअप विंडो दिखाई देगा जिसमें आपने यूज़र नेम, पासवर्ड और कैप्चा डाल के लॉगिन करना होगा। यूज़र नेम और पासवर्ड आपके मोबाइल पर स्पर्श पोर्टल से आया हुआ है, एसएमएस आया हुआ है, उसमें दिया हुआ है।
वो सेम आपने यहाँ पे डालना है और लॉगिन करना है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि डिटेल एंटर हो चुकी है और हम लॉगिन करेंगे। अब हमने लॉगिन बटन पे क्लिक कर दिया है। अब आगे देखिए आपको जो इनिशियल पासवर्ड आया उसको चेंज करने का ऑप्शन आया है। ये देखिए यहाँ पे आपने जो करंट पासवर्ड आपने अभी जस्ट पहले डाला था वो सबसे ऊपर डालना है। उसके बाद न्यू पासवर्ड जो आप अब पासवर्ड बनाना चाहते हो वो यहाँ पे एंटर करना है। उसी पासवर्ड को दोबारा रिपीट करके कंफर्म पासवर्ड में डालना है। देखिए आपको यहाँ पे दिखाया जा रहा है न्यू पासवर्ड डल चुका है, उसका कंफर्म पासवर्ड डल चुका है। अब यहाँ जो पासवर्ड आप किस टाइप का क्रिएट करोगे उसका हिंट दिया हुआ है कि पासवर्ड आपका मिनिमम एट करेक्टर और मैक्सिमम बारह करेक्टर का होना चाहिए। आपके पासवर्ड में ए बी सी डी का सब एक छोटा लेटर अवश्य होना चाहिए और एक छोटा लेटर ए बी सी डी का सॉरी बड़ा लेटर अवश्य होना चाहिए। एक जीरो से लेकर नौ तक डिजिट होना चाहिए। स्पेशल करेक्टर जो दिए हुए हैं उन्हीं में से होना चाहिए। और ये चीज़ें आप इसके अकॉर्डिंग पासवर्ड डाल के आपने सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद आपका एक मैसेज दिखाई देगा स्क्रीन पर, your password has been change successfully, you will now be logged out. जैसे कि एक बार पासवर्ड कहीं भी हम चेंज करते हैं तो हम क्योंकि पुराने पासवर्ड से लॉगिन किए हुए रहते हैं तो विंडो से एक बार हमें लॉग आउट होना पड़ता है। ये बाय सिस्टम बाय डिफ़ॉल्ट होता है। आगे लिखा है to avail services log in with your updated credentials, यानी जो नया पासवर्ड हमने क्रिएट किया है उससे हमें दोबारा लॉगिन करना पड़ेगा। तो अब हम ओके के ऊपर क्लिक करेंगे तो हम यहाँ से इस विंडो से एक बार लॉग आउट हो जाएंगे।
देखिए जैसे ही ओके क्लिक किया हम लॉग आउट हो गए। अगेन हमें सेम प्रोसीजर वापस फॉलो करना है, लॉगिन पोर्टल पर जाना है, लॉगिन विंडो आएगा। अब हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे। देखिए सेम विंडो अगेन आ गया। यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात कि यूज़र नेम सेम होगा, लेकिन पासवर्ड जो हमने अपडेट किया है वो नया पासवर्ड यहाँ पे एंटर करना है और अगेन लॉगिन करना है। यहाँ पे देखो आपको पासवर्ड एंटर हो चुका है, कैप्चा कोड एंटर हो चुका है और अब लॉगिन पे क्लिक किया है। ये रहा आपका न्यू लॉगिन, यानी अपडेटेड पासवर्ड के साथ। यहाँ पे आपको मैसेज दिख रहा है कि welcome to SPARSH pension portal, to proceed with pensioner data verification click here. आपका PDV का फर्स्ट, फर्स्ट स्टेप यहीं से शुरू होता है। आप जैसे ही क्लिक here करेंगे आपको जो जो अपडेशन या वेरिफिकेशन करना है उसकी यहाँ पे एक लिस्ट दिखाई देगी। देखिए सबसे पहले आपका पर्सनल डिटेल्स वेरीफाई करना है, उसके बाद सर्विस डिटेल्स, फिर family details, bank details, other details, pay details, commutation details, nominee details, इतनी सारी चीज़ें वन बाय वन आपने वेरीफाई करनी है। अब आप सामने देख पा रहे होंगे कि अपना first name, middle name, last name properly check कर लेना है। सही है तो आगे बढ़ जाना है, नहीं है तो आपको रिफ्रेश बटन के लेफ्ट साइड में एक आइकन दिखाई दे रहा है, उस पर क्लिक करना है ताकि आप अपनी डिटेल्स एडिट कर सकें। नेक्स्ट अपना gender, nationality, Aadhaar number, PAN number, इसमें कोई भी आपको लगता है कि ये गलत एंटर हो चुका है रिकॉर्ड ऑफिस द्वारा, तो आप यहाँ पे एडिट ज़रूर कर लें, यानी उसको अमेंड कर लें। ये बाय डिफ़ॉल्ट आता है E C H S recovery yes, आपको नहीं ट्रीटमेंट लेना ई सी एच एस नो कर सकते हो। फिक्स मेडिकल अलाउंस नो आता है क्योंकि आप ई सी एच एस ले रहे हो।
कंट्री हो गया, मोबाइल नंबर हो गया, ईमेल आईडी होगा। हाँ, यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर भी अपडेट करना है तो कर सकते हो, साथ ही ईमेल आईडी भी अपडेट कर सकते हो। एड्रेस अपना प्रॉपरली चेक कर लो। आप जो एड्रेस आपका लेटेस्ट एड्रेस है यहाँ पे आप डाल सकते हो कि रिकॉर्ड ने चाहे कुछ भी भरा हो, लेकिन उसमें कुछ त्रुटि है तो आप सही कर सकते हो। पिन कोड अपडेट कर सकते हो, स्टेट, आपका डिस्ट्रिक्ट। नेक्स्ट है कि ये जो डॉक्यूमेंट है पेंशनर सिग्नेचर और जॉइंट फोटोग्राफ विथ स्पोस, ये डॉक्यूमेंट आरटी रिकॉर्ड ने, सॉरी आपका जो भी कंसर्न रिकॉर्ड है, मेरा आरटी है तो आरटी नाम आ गया, उन्होंने अटैच किए हुए हैं। हाँ, इनको आप बदल भी सकते हो। नेक्स्ट है पेंशनर डिक्लेरेशन अटैचमेंट, आपने अपने रिकॉर्ड ऑफिस को जो सबमिट किया उन्होंने स्कैन करके यहाँ पे अटैच किया हुआ है। इसके बाद आपने ये डिटेल्स को सेव एज ड्राफ्ट करके और नेक्स्ट कर देना है। सेव एज ड्राफ्ट करते रहिए क्योंकि हो सकता है कि आपको नेटवर्क वीक हो या आपका पोर्टल से लॉग आउट हो जाए, तो नेक्स्ट टाइम जब दोबारा लॉगिन करोगे तो आपको दोबारा डाटा वेरीफाई करने की जरूरत ना पड़े। नेक्स्ट करने के बाद अब हम आ जाते हैं, जैसे कि पर्सनल डिटेल वेरीफाई हो चुकी है, हम सर्विस डिटेल में आ गए। आपको स्क्रीन पे जो दिखाई दे रहा है उनको वेरीफाई कर लीजिए। Record office, nature of discharge, close of discharge, उसके बाद आपका ट्रेड क्या है। इस सर्विस डिटेल वेरीफाई होने के बाद में आपका family detail, bank detail, other detail, ये सब वेरीफाई होगा। नेक्स्ट फिर आपका आ जाता है कि रेजिमेंटल नंबर क्या है, आर्मी नंबर। उसके बाद आपको एम कौन सा मिल रहा था रिटायरमेंट के टाइम पे। A I C T diploma holder यदि आप हैं तो यस करिए, बाय डिफ़ॉल्ट नो आता है। टी ए पर्सनल के लिए यहाँ यस करना होगा। Date of enrolment, date of discharge, ये आप अपना प्रॉपर तरीके से चेक कर लिए लीजिए, क्योंकि एक बार पेंशन डाटा वेरिफिकेशन होने के बाद चेंज करवाना बहुत लंबा प्रोसेस है। तो इत्मीनान से, इसमें कोई जल्दीबाजी करने की ज़रूरत नहीं। आप हर एक चीज़ को वेरीफाई करिए, कहीं डाउट आ जाता है तो वहीं रोक दीजिए, आसपास या किसी जानकार से पता करिए और उसके बाद अपना PDV कंप्लीट करिए। यदि सर्विस एक्सटेंशन है तो यस करना है, नहीं तो नो है तो बिल्कुल ठीक है। सर्विस कॉन्डोन जो अकाउंटेंट नहीं है वो जीरो जीरो ऑलरेडी दी हुई है, वो ठीक है। यदि किसी का कंडोन है तो भरिए। एनी डिसिप्लिन पेंडिंग देख चेक कर लीजिए अपना। Penalty imposed, pension recommended hundred percent, यदि कम्यूटेशन आपने नो किया हुआ है तो कम्यूटेशन जब आप यस करोगे तो फिफ्टी परसेंट हो जाएगी। सेव एज ड्राफ्ट और नेक्स्ट करने के बाद आपको डेट ऑफ मेडिकल बोर्ड, जब आपका मेडिकल यूनिट से ओके यूनिट ने रिकॉर्ड को भेजा है तो उस किस डेट तारीख को वो आपका मेडिकल हुआ है वो यहाँ पे डेट डाली जाएगी। सेफ वन है तो यस, लो मेडिकल कैटेगरी है तो नो कर देना है। गैलेंट्री अवार्ड कुछ है तो ऐड कर देना है, नेक्स्ट कर देना है। अब हम आगे सर्विस डिटेल का डाटा वेरीफाई होने के बाद फैमिली डिटेल में, फैमिली डिटेल में अपना वाइफ का, बच्चों का और पेरेंट्स का जो सर्विस रिकॉर्ड में अवेलेबल है, आपके सीट रोल्स में डाटा है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे उनको वेरीफाई कर लीजिए। इनमें यदि कुछ भी आपको लगता है कि गलत है तो आप एक्शन बटन नीचे दिया हुआ वहाँ जाके अमेंड करिए। नेक्स्ट, किसी फैमिली मेम्बर का जो डिपेंडेंट है उस और जो डिपेंडेंट है उनका नाम ऐड नहीं है तो आप ऐड फैमिली मेम्बर जाके उनका ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट सेव एज ड्राफ्ट करिए और नेक्स्ट करिए। अब हम आगे बैंक डिटेल के अंदर आप अपना अकाउंट नंबर तीन बार प्रॉपर अपनी चेकबुक और पासबुक के साथ में चेक करिए। आईएफएससी कोड, आपका बैंक और ब्रांच, ये जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण है चेक करने के लिए। ये आपने, क्योंकि यदि ये अकाउंट नंबर गलत हो गया तो आपकी पेंशन गलत खाते में जा सकती है। अब ये जानकारी यदि आपकी बिल्कुल सही है तो सेव एज ड्राफ्ट करके और आपने नेक्स्ट जाना है अदर डिटेल में। देखिए नेक्स्ट करने के बाद अदर डिटेल आ गई, जिसमें एक ही डिटेल शो कर रही है कि क्या आपको कोई प्रीवियस पेंशन मिल रही है। तो लगभग 99% को नो होता है, यदि किसी को 1% है तो यस करके सबमिट करिए। अब हम चलेंगे अगेन सेव एज ड्राफ्ट करके नेक्स्ट के अंदर पे डिटेल्स, ये रही आपके सामने पे डिटेल्स। सेवन सी पी सी है, बिल्कुल ठीक है। अपना लेवल लास्ट पे स्लिप के हिसाब से अपडेट कर दीजिए। आपकी पे क्या थी वेरीफाई कर लीजिए। जो एफ एस ए आया है उसके साथ में एक बार फिर देख लीजिए, क्योंकि लगभग अभी सभी का एक या दो इंक्रीमेंट लगे हैं, तो अपना अपडेट कर लीजिए। यहाँ पे मान लो कि कोई गलत थी और आपकी एक्चुअली पे है जो सैंतीस हज़ार दो सौ है तो सैंतीस हज़ार दो सौ कर दीजिए। जो एम एस पी है लगभग सेम है, लगभग क्या सबका जे सी एंड आर का सेम रहता है, चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। आगे जो आपका पे स्पेस स्पेल ऐड किया हुआ है यही आपका फिक्स करता है कि लास्ट टेन मंथ का एवरेज आपका पे कितना था और उसी के अकॉर्डिंग आपकी पेंशन निर्धारित की जाती है। इसको प्रॉपर अपना चेक कर लीजिए और इसमें कोई भी त्रुटि हाँ या अमेंड करने का एक ही प्रोसीजर है कि आपको जो हर विंडो में, जैसे आर्मी नंबर, मोबाइल नंबर, मान लो कि मोबाइल नंबर गलत है तो उसके लेफ्ट साइड में एक रिफ्रेश बटन होगा, उसके पास में ऐसे जैसे कि एक ग्रुप ऑफ पीपल्स है, उसके ऊपर आप आइकन पर क्लिक करने के बाद आपको एडिट कर सकते हो। ये बहुत ही काम की चीज़ है। आपका कम्यूटेशन आपने यदि पहले नो भी किया हुआ है तो यहाँ पे आप फिफ्टी परसेंट या उससे कम कम्यूटेशन अप्लाई कर सकते हो। फिर अगेन आपने सेव एज ड्राफ्ट करिए और नेक्स्ट करिए। अब चलेंगे हम नॉमिनी डिटेल में।
साथियों, यहाँ नॉमिनी जैसे D C R J death cum retirement gratuity, उसके लिए हमने नॉमिनी ऐड किया हुआ है। अपना नॉमिनी का नाम प्रॉपर चेक कर लीजिए कर लीजिए और उसको शेयर जो हंड्रेड परसेंट है वो ऑलरेडी जो बाय डिफ़ॉल्ट रहता है तो उसमें एडिट करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, इसमें एक और कंटिजेंट नॉमिनी यानी अल्टरनेट नॉमिनी आप ऐड कर सकते हो। जैसे यहाँ ऐड नहीं किया हुआ है तो आप अल्टरनेट नॉमिनी को यहाँ पे ऐड कर सकते हो, जैसे जो भी बच्चा हो सकता है या मदर फादर हो सकते हैं। अगेन सेम प्रोसीजर, हर बार वेरीफाई करने के बाद आपने सेव एज ड्राफ्ट जरूर करना है और नेक्स्ट कर देना है। अब आइए देखते हैं कि यहाँ पे आपको जो फील्ड डिटेल दिखाई दे रही है इसके अंदर ये पूछ रहा है कि जैसे कि इनमें क्या है कि पिन कोड नंबर चेंज किया गया था, तो अब पूछा जा रहा है कि पेंशनर के पिन कोड के लिए आप कौन सा सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अटैच करना चाहते हो। तीन ऑप्शन आपके पास में है, पासपोर्ट, इलेक्ट्रिसिटी बिल या ड्राइविंग लाइसेंस। तो इनमें से जैसे यहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस अटैच किया हुआ था तो ड्राइविंग लाइसेंस के ऊपर क्लिक करके हमने चूज फाइल करके और जो फाइल अपने मोबाइल में है वहाँ से इसको अटैच कर देना है। उसके बाद अटैच करने के बाद में आपको एक्नॉलेजमेंट और डिक्लेरेशन शुरू हो जाएगा। जैसे फिक्स मेडिकल अलाउंस का था, आपने सब में नेक्स्ट नेक्स्ट ओके नेक्स्ट करना है। ये एक्सेस पेमेंट आपको यदि कोई मिल जाता है तो आप वापस pcda को रिफंड करोगे, इसके बारे में डिक्लेरेशन है जो आपने नेक्स्ट करना। फिर ये है कि आपका जो आधार नंबर है वो स्पर्श में यूज किया जाएगा, इसके लिए आपसे कंसेंट मांगा रहा जा, मांगा जा रहा है, आपने कंसेंट ओके कर देना है। यह है कि आपका जो मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दिया हुआ है उसके ऊपर स्पर्श मैसेज भेज सकता है, तो आपने इसको एग्री करके यस कर देना और नेक्स्ट करिए। अगेन ये है कि री एम्प्लॉयमेंट डिक्लेरेशन कि आप यदि री एम्प्लॉय हो जाते हैं रिटायरमेंट के बाद तो आप pcda और आरटी रिकॉर्ड को इन्फॉर्म करोगे। फिर नेक्स्ट, ये डिक्लेरेशन है आपका टैक्स ऑप्शन का। अभी लेटेस्ट जो न्यू रिजाइम के हिसाब से ऑटोमेटिक बाय डिफ़ॉल्ट फील्ड करके ही आरटी रिकॉर्ड और pcda भेजता है, तो आप इसमें एडिट नहीं कर सकते। न्यू रिजाइम ऑलरेडी जो है उसके ऊपर ही टिक रहने दीजिए और नेक्स्ट कर दीजिए। ये आ गया एक्सेप्टेंस डिक्लेरेशन कि जो भी इस क्लेम के अंदर या इस प्रोसेस जो हम अभी देख रहे थे इसमें जो भी हमने चीज़ें डाली है वो बिल्कुल सही है, वो उसमें कोई गलत नहीं है। और मैं अब इसको ई साइन करने के लिए जा रहा हूँ। ई साइन दोस्तों इसके लिए मस्ट है कि आपके आधार नंबर के साथ में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, उस पर ओटीपी आएगा तभी आप ई साइन कर सकते हो। अब ये बता रहा है कि आपको दूसरी वेबसाइट में ले जाया जाएगा, सी डेक जो कि आधार कार्ड की ई साइन वेबसाइट है। जैसे ही हम ओके करेंगे हमारे को आधार वेरीफाई के लिए दूसरी वेबसाइट के अंदर इस पोर्टल से दूसरे वेबसाइट में स्विच होगा।
देखिए साथियों, आपकी वेबसाइट जैसे दिखाई दे रहा है कि आपसे यहाँ पे आधार नंबर पूछा गया है और उसके बाद में गेट ओटीपी करना है। आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को एंटर योर आधार ओटीपी में एंटर करना है। एंटर करने के बाद में आपने टिक करना है, डिक्लेयर करना है कि आपको कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, जैसे दिखाई दे रहा है आपको, और फिर नीचे सबमिट कर देना है। अब यहाँ सबमिट किया जा रहा है। सबमिट करने के बाद में आपका फिर डिक्लेरेशन आ गया कि जो भी मैंने डिटेल दी है वो ई वेरीफाई कर दी है और नीचे लिखा हुआ है कि declaration file e sign successfully. उसके बाद आप सबमिट करिए। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि आपने क्या चेंज की थी, ओल्ड वैल्यू क्या थी, न्यू वैल्यू वैल्यू क्या थी, यानी यहाँ पिन कोड चेंज किया गया था इसलिए एक ही दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट आपका एक्नॉलेजमेंट आ गया कि आपका डाटा जो सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है, आपकी यानी जो PDV मोस्टली कंप्लीट हो चुकी है। आप अपना स्टेटस ट्रैक करने के लिए ओके पर क्लिक करिए। ये देखिए, जैसे ही हम ओके पे क्लिक करेंगे ट्रैक स्टेटस में चला जाएगा, जहाँ पे जो अभी हमने चेंज रिक्वेस्ट की थी, जैसे कि पिन कोड नंबर चेंज किया था, तो कुछ स्ट्रेट फॉरवर्ड एक्सेप्ट हो जाती है और कुछ डाटा जो है हमारा हमें सबमिट करने के बाद में हमारा कंसर्न रिकॉर्ड वेरीफाई करता है, तभी प्रोसेस हो पाता है। तो ये एड्रेस चेंज करना एक स्ट्रेट फॉरवर्ड है, यानी जैसे ही आपने प्रूफ अटैच कर दिया आपका जो चेंज रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर ली जाएगी। आप समझ सकते हो फाइनली कि हमारा डाटा चेंज हो चुका है। इसके लिए मैंने वीडियो वीडियो ऑलरेडी डाल चुका हूँ कि कौन सी स्ट्रेट फॉरवर्ड होती है और कौन सी जो है अपना कंसर्न रिकॉर्ड के थ्रू प्रोसेस होगी। वेरीफाई होने के बाद में ही pcda उसको एक्सेप्ट करेगा। तो यहाँ पे आपका PDV कंप्लीट तौर पे हो चुका है। और इसके अंदर एक चीज़ और जो माई डॉक्यूमेंट में दिखाई देती है कि आप क्या-क्या चीज़ डाउनलोड कर सकते हो, वो आपके विंडो पे दिखाई दे रही है। Pension slip, PPO, entitlement, PDV declaration. अब मैं आपको बताता हूँ कि आपने जो PDV अभी बनाया था, फाइनल सबमिट किया था, उसका डिक्लेरेशन डाउनलोड कैसे करना है। आप जैसे PDV डिक्लेरेशन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको नीचे अपना PDV का पीडीएफ फाइल दिखाई देगा। तो ओपन पीडीएफ करिए। जैसे ही आप अपना इसको अडोब रीडर में ओपन करने के लिए जाएंगे तो आपको ऐसा अपना वेरिफिकेशन ऑफ डाटा शीट दिखाई देगा। यानी आपने जो इस वीडियो में जो, जो भी पहले देखा है वो आपका ई साइन होने के बाद इस तरीके से एक पीडीएल, पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो जाएगी, जिसके अंदर आपको हर चीज़ दिखाई देगी। इसको आप डाउनलोड करके सेव करके प्रिंट आउट करके अपनी फाइल में लगा के रख सकते हो कि आपका SPARSH पोर्टल पर डाटा जो फिल किया हुआ है उसका रिकॉर्ड यह है।
आपका पेंशन से related personal detail, family detail, हर चीज़ इसके अंदर शो करेगा और इसके ऊपर डिजिटली साइन भी दिखाई देंगे जो सबसे लास्ट पेज पर बॉटम में राइट साइड में होते हैं। जैसे कि ये जो आपने चेंज रिक्वेस्ट किया था, pensioner pin code, old value क्या थी, न्यू वैल्यू क्या थी और अप्रूव स्टेटस मतलब स्ट्रेट थ्रो। साथियों, जो मैंने लाइव डेमो आप सबको दिया है, ये लाइव डेमो अभी तक आपको कहीं भी नहीं मिलेगा, क्योंकि जिसका भी OTP sorry login ID और पासवर्ड आया है उन्होंने अपना स्पर्श PDV कंप्लीट कर लिया है। मेरे पास में बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि हर कदम पर हर स्टेप में कुछ न कुछ प्रॉब्लम आ रही थी, PDV डिक्लेयर नहीं हो पा रहा है। कई जो भूतपूर्व सैनिक हैं जो मोबाइल यूज नहीं कर पाते हैं या जो ओल्ड pensioners हैं, इसलिए मैंने एक ये इनिशिएटिव लेके लाइव डेमो आप सबके सामने पेश किया है। तो दोस्तों, यदि आप सबको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और मैं आपको ये भरोसा देता हूँ कि आपको इसमें कोई भी किसी प्रकार की और भी शंका या समस्या आ रही है तो मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं आपका उचित आपको जवाब दूंगा। और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नेक्स्ट कोई वीडियो जो आए वो उसका इंस्टेंट एक्सेस और नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उस वीडियो को देख के और अपना पेंशन में लाभ उठा सकें। आपका एक बार फिर बहुत बहुत धन्यवाद। Jai Hind, जय भारत।